है अब प्रेंड्स आज हम लोग आया है लिटिल मॉंख होमस्टेम ने गाइं टॉक में और यह हमारे लाहन निंगो हमारे फोस्त है यह असल कर बनबास पेड़पा इसके ओनर है इनके यह भाई है और मैं इंजर इनकी जाने वा लिए है इफ नहीं कि अधर किवान देवलोपमेंट एरिया ने किया नाम करें। यह सेंट थे मैं किया नाम होटल करें। होम स्टै है। निल ते सब्सक्राइब। मैं जबाए हैंगे। आदक हुदा है। इतना शांदार पैंटिंग्स है और चोड़ा बच्चा को गिटार की तरफ दिखाईए और इतना शांदार लोकेशन यह गुझी शांदार लुकां को बिल्कुल सामने जैसे ही यह अटाएंगे बिल्कुल सामने व्यूज दिखाईगाद यह अदो हरे करति और ये दीकि पुरा सिक्किम हूं lire देख स Verfügung और यह हुचे जो रोड है नाथूला के तरफ चला जाता है नाथूला के तरफ चाहता है नाथूला के तरफ जाता है यह देखिए कितने शांतार प्रेंटिंग बना रखा है और यह आगे आते हैं देखिए डाइनिंग हॉल यहां बैट करके न यह देखिए यहां बैट यह कितना अच्छा सजा हुआ और इस तरीके से और बैट के हम रात में हम लोगों नहीं पर खाना खाया और यह आफिस है और यह देखे लिटिल मॉंक का यह देखे बिलकुल लोगो है और यह यहां ऐसे मतलब नीचे जाने का रास्ता है फिर उपर में भी है आई यह थोड़ा से उपर की तरफ दिखाते है यह सीड़ियों के से तरफ से हैं लिटल मॉंक यह है लिटल मॉंक यह है लिटल मॉंक का आप लोग डाइक ओनर से बात करेंगे और यहाँ पर भी एमर्जिंसी कॉंटेक्ट है यह देखिए और फिर उसके उपर जाएंगे तो आपको उपर में किचेन और उपर में भी एक फ्लोर है और यह देखिए मामा जी हमारे मौजूद है जिन्होंने रात में खाना बनाया थ हाए कर यह को हाए और यह देखेंए जीय ले गाया किक póई लकजरियस रूम है उस तरीके सजा हुआ और उपर में भी जाओं ऑपर बैठ सकते है शाम में बैठ करके देखिए कि तना च्छा वुध भुध का वह पोटो है और उपर बैठ करके चाह एक साथ हिंजवाए कर सकते हैं और एक बार फिर अपने बनबास दाका जरा सा कॉंटेक्ट नमर बता दे और यहां लिखा हुआ है तो एमर्जेंसी कॉंटेक्ट लिखा हुआ है अच्छा सजा हुआ कितना सजा हुआ कितना सजा हुआ किछन है और हमारे मामा जी देखिए मामा जी भी हमारे ने विल्कुल मामा जी चाह नहीं पिलाएंगा अच गुस्सा हैं क्या मामा जी गुस्सा नहीं है राद में नौब जगा है इनको आई अच्छा यह वाला फ्लोर भी देखते हैं कितना अच्छा से ओफ प्राव लिफ प्लेटलेट्स लगा हुआ हुआ है कितना सजा हुआ है अंदर में शाहिद गिस्ट है ओफ यह देख वरसी शांदार यह रू किया इतने जली यह लेकी बना रहा हुआ है कि यह डबल बेड रूम है डबल बेड रूम नहीं किंग साइज बेड है और यह बाहर का आप व्यूस देख सकते हैं यह देखिए आपको यह यहां से पूरा पूरा गैंग टोक तो नहीं मतलब उसका एक साइड का गैंग टोक का सीटी आपको दिख रहा होगा और में मार्केट में ही है यह आपका हो मिस्टे और यह देखिए नाजारा सुबह के सारे 8 बज़ रहे हैं अभी और यहां पर आप बैटके टी का इंजॉय कर सकते है कि यह लेटरिन बात्रूम होगा इसमें यह आप देख सकते हैं बात्रूम होगा बिल्कुर नीट एंड क्लीन है माइक्रोवन भी आपको अब लेवल है ठीज है अगली बार आप लोग कभी गेंग टॉक आए तो मैं आप लोगो को प्रेफर करूंगी आप लोग यहां प्याएं बिल्कुल अन्वेटेबल सब्सक्राइब कराते हैं तो कहीं भी जाना हो तो सिफ आपको बोलिये और और ही इस वेरी नाइस परसंग मेरे एक कई लोग है जो आपको जानते हैं सेरबादा को तो यह पूरे सिखिम का ट्रेवल भी कराते लिए अन्वेटेबल प्राइस पर से शिखिम का विट गैंग टॉक कर सकते हैं और यहां पर तो कई लोग ऐसे कोई किसी ने बताया एक व करना हो और घुमना हो एक महीने दो महीने के लिए अब रह सकते हैं खाना आपको मिलेगा तो हम बिल्कुल प्राइम लोकेसं पर शाम को टहलते हुए अमजी मार्ट पर चाय पी लिया जागर के तो फिर चलिए इस शेर के साथ कि हम अकेले ही चले थे जानविया मंजिल मगर लोक साथ आते गए और कारवा बनता गया थैंक यू एन हवे नाइस टे